आखीर चिप्स का डिजाइन ऐसा क्यों होता है और कैसे इस इंसान के किड्नी से एक लाग से भी जादा किड्नी स्टोन निकला और किया आप इक भी दुनिया का सबसे छोटा बंदर देखा है इस वीडियो में ऐसे डेर जरी रेंडम फैट जाने वाले हो जो सुनने के बाद आप भी बोलोगे वाओ नंबर एट आपको सुनकर बहुत ही जदा हैरानी होगी कि अलबाट आइस्टेन ने कहा था अगर इस धर्ति का सारा मधुमक्या मर जाएंगे तो हम इंसान भी चार सारों के अंदर पूरी तरीके से खतम हो जाएंगे लेकिन क्यूंकि दोस्तों जा जाना तो आम बात है लेकिन इस दुनिया में सेमौ आइले नाम का देश में कारून के मताबिक अगर आप अपने बीवी का बड़े भूल जाते हो तो आपको जैल की सजा भी हो सकती है नमबर 6 यह है दुनिया का सबसे चोटा बंदर यह इतनी चोटी है कि दिगने में बिलकुल हमारे उंगली के बराबर होती है इंडिया के लोग सेनिटरी पैट को लेके बहुत ही जादा जागरुख हुए है लेकिन कि आप जाते है सकोट्लेंड ऐसा पहला कांट्री बन गया जहां सेनिटरी नैपकिन बिलकुल फ्री है और सकोट्लेंड में कोई भी इंसान सेनिटरी पैट को सेल नहीं कर सकता लेकिन दोस्तों नॉर्मल पाइन ट्रिल्स एक्चुली में बहुती उंचा और सीधा पैड होता है लेकिन इस जंगल का पाइन ट्रिल्स ऐसा क्यों होता है यह आज तक कोई नहीं जानता लेकिन दोस्तों साजरी सक्सेस्फुल होने के बाद बोस ने उसे नोक्री से निकाल दिया तो भाई अगली बार से अपने बोस को किड्नी डोनिल करने से पहले दो बार जरूर सोच लेना नमबर टू ये फैक्ट सुनने के बाद आपके होश उनने वाला है दरसल 2009 में भारत का एक डोक्रो ने एक पैशन का किड्नी से एक लाग पचतर हाजर एक सब पच्पॉंट किड्नी स्टोर निकाला था वह भी सिर्फ और सिर्फ लेफ किड्नी से और इसे निकालने में तीन घंटे समय लगा था और इसलिए इसे गिनेस बुक और रेकॉर्ड में शामिल किया गया दोस्तो कि कि आपने कபी सोचा कि चिप्स का डिजाइन ऐसा ही क्यों होता है दरशन दोस्तो इसे प्रिंगल्स डिजाइन कहते है जैसे हाईपर पेड़ाबलेट पेड़ाबलिक नाम का इस फॉर्मुला से बनाए गया है और इस डिजाइन का खास बात यह है कि दोस्तो इस रिजाइन से चीप्स पेकट के अंदर सही सलामत स्टेक रहता है और चीप्स तूटने से भी बच जाता है दोस्तों अगर आपको इस वीडियो से कुछ जाने के मिला और सिटने के मिला तो वीडियो को लाइक ज़रू कर देना और ऐसे ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग फै